अब से कुछ देर बाद कुमार स्वामी करनाटक के नए मुख्यमंतरी के तौर पर शपत लेंगे शपत ग्रण से पहले करनाटक में तेज बारिश हो रही है इस वक्त आप सीधी तस्वीरें देख रहे हैं करनाटक विदान्सवा परसर की तस्वीर है करनाटक विदान सवा में आपसे कुछ देर बाद शपत गरंड समारो होगा जब कुमार स्वामी करनाटक के अगले मुख्यमंत्री के तौर पर शपत लेंगे आपको बता दें कि डिप्टी सीम के तौर पर कॉंग्रेस नेता जी परमेश्वर शपत लेंगे 19 मैं को फ्लोटेस से पहले ही बीजेपी नेता बीएस यदुरप्पा ने मुख्यमंत्री पत से इस्तीफा दे दिया था जिसके बाद राजजपाल ने कॉंग्रेस जेडियेस गड़बंदन को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया था आज के शपत गर्ण समारों में विपक्ष के कई नेता लामबंद होंगे और मिशन 2019 की रूप रेखा तैहो की तो अब से कुछ देर बाद करनाटक विधान सवा में मुख्यमंत्री पत की शपत लगे कुमार स्वामी और ये मौका सिर्फ करनाटक की राजनीती तक सीमित नहीं रहेगा देश की राजनीती के नजरिये से करनाटक के शपत गर्ण समारों को खासा महत्तपूर्ण माना जा रहा है और शपत गर्ण समारों को लेकर किस किस तरीकी की राजनीतिक प्रत्किरियाएं आ रही है ये आपको दिखाते है देखे बेगाने शादी में अब्दुल्ला दिवाना कांग्रिस का मुखमंत्री हटा है करनाटक से करनाटक की जनता ने कांग्रिस के 14 मंत्री हराय है मुखमंत्री को हराया है मुखमंत्री पदपर अब कांग्रिस का कोई मुखमंत्री नहीं होगा करनाटक में लेकिन वो पिछले दर्वाजे से हकुमत में जा रहे हैं कुमार स्वामी जी मुखमंतरी का होथ लेंगे अब कांग्रेस वहां उनके साथ हकुमत पिछले दर्वाजे से पाएगी जिनको भी ये कठे होके दिखना है देश की जनता नरंदर मोदी जी के साथ एक अठी है एक जुटे आगे यूनेस का चुनाव होने वाला है उसमें एक साथ बैच करके भाजपा को अपदस्ट करने के दिस्टिकों से एक नीती बनाएंगे इसका एक पहल हुआ है और इस पहल के लिए करनाटक के जो हमारे कुमार प्रामी जी है जो आइज ओधे रहे हैं या और हमारे अन कांगरेश के लोग है ये जेडीश के लोग है उनको हम धनेवाद देते हैं सेकुलर फोर्से और वर विक्तोरियस ओवर देया and now we have a secular democratic government I am sure this will pave the way for preserving the constitution of India चलिए तो अलग-अलग तरीके से देखा जा रहा है करनाटक के शपत ग्रण समारो को जिसकी शुरुआत अपसे कुछ देर बाद होगी लेकिन राजनीती के लिहाद से इस तस्वीर का क्या कुछ मतलब है ये समझने की कोशिश लगातार हम करते रहेंगे हमारे साथ वरिश पत्रकार विनो दगनी उत्री जी जुड़ रहे हैं हमारे साथ वरिश पत्रकार श्री दत्तन जी जुड़ रहे हैं बात रही है किस तरह से जिस तरह से भाजपा ने गवरनर के पद का दुरूपियों किया और तमाम चीजें रही तो सो भाविक है कि हम भी फूख फूख कर कदम रख रहे हैं और आपके पास जो खबर है वो बिल्कुल ठीक है कि मुख्यमंत्री और उपमुख्यमंत्री महोदे ही आज शपत लेंगे अभी मैं बीजेपी के प्रवक्ता महोदे की बाइट नियूज नेशन पर सुन रहा था तो वो कह रहे थे बेगानी शादी में पता नहीं क्या कह रहे थे मुझे लगता है पूरी भाजपा की आज हालत हो गई है कि खिस्यानी बिल्ली खंबा नोचे और एक कहवत है कि जूटे का मूँ काला और सच का बोल बाला आज ऐसा ही हो रहा है लोगतंत्र की विजे हुई है तमाम मीडिया चैनल्स और पूरा देश हमें शुब कामनाई दे रहा है कि करनाटक में करनाटक की जंता के लिए आप क्या कर सकते हैं पॉजिटिव उस पर विचार कि आलोग जी बीजेपी के नेता को लेकर आपने अपनी राय तो काय अनुराग जी यह कोई निस्ठा का प्रश्ट नहीं है आपने देखा वगा जब रात के समये धनी का समान घर के बहार रखा तो धनी अपने अंदर ले लेता है कि बाहर के लोग जिस तरह का वाता वरन है जिस तरह का विधायक चोरों का आतंक फैला हुआ है पूरे देश मे तो सोभाविक है कि अपने घर को बचाने रखना हमारा फर्ज था और अमिच शाहजी ने पूरी तरह से अपनी जो प्रेस कॉन्फरेंस पर्सों की उसमें क्लियर कर दिया कि विधायक अगर बाहर होते तो सरकार हमारी होती तो सोभाविक है कि वो पूरी तरह से जोड़ तोड सब चीजों के लिए तयार थे लेकिन हमने अपने घर को बचा कर रखा हिंदुस्तान के लोगतंतर को बचा कर रखा और आज पूरा देश कह रहा है कि कॉंग्रेस इसी तरह से अगर मजबूती से आगे बढ़ेगी तो 2019 में कोई नहीं रोख सकता है लेकिन अगर हम विधाय के लिहाद से देखें तो कहीं निश्ठा पर तो सवाल है ना पार्टी कहीं ना कहीं तो डरी होई है देखिए असली बात यह कि इस वक्त जो विधायक चुनके आते हैं किसी भी पार्टी के अब राजनीतिक और सैध्धान्तिक प्रतिपद्दताएं जो हैं वो खतम हो गई अब तो सीधे असरवात की राजनीती है तो कहीं न कहीं ऐसा होता है कि हर पार्टी जब यह इस्तिती होती है तो अपने विधायकों को बचा के रखती है क्योंकि जोड़तों की बहुत सम्मावनाय बढ़ जाती है आद देखिए दुरप्पा ने भी शपत अकेले ही ली थी क्योंकि इनको अभी अपने विधायकों को सबको ये दिखाय रखना है कि भई कोई सबके मन में आशा रहेगी लेकिन दूसरी तरफ जो करनाटक की तस्वीर है उसमें ऐसा लग रहा है कि मानों इंदर देव कुछ जादा ही महरबान है क्योंकि करनाटक में इस वक्त बैंग किस तरीके के हो सकते हैं खासकर तब जब की बहुत तेज हवा चल रही है आंधी के लगातार खबरें आ रही हो तेज बारिश हो रही और इस बीच कुमार स्वामी पहुंच रहे हैं विधानसवा परसर में शपत के लिए लेकिन जो मौसम का मिजाज है वो कहीं इस जशन को फीका ना करते हैं विनुस सब्सक्राइब करना पड़े राजभौन के अंदर करना पड़े तो वो जो एक बड़ा शो मेगा शो की तयारी है कि इसमें तमाम विपक्ष के बड़े दिगज में देख रहाता शरत पवार भी बंगलोर एरपोर्ट पे अगलेश यादों हैं त तो चंद्रबावू नाइडू हैं सोनिया गांदी राउल गांदी हैं तो यह सारे लोग देवगणा जीत होंगे ही तो इनको सब को एक मंच पर एकठा देखना अपने आप में बड़ा एउजन जैसे कि जब आप एकी बीजेपी सरकार बंती है तो एक सब्सक्राइब बंत प्रकृति को भी स्विकार नहीं है आलोग जी नहीं जिस तरह का टेंपरेचर बढ़ा है पूरे देश में और जिस तरह से सूखे तक की है और किसान अगर किसान की बात करें तो किसान बढ़सात को दे कर यह नहीं कहता कि पानी बरस रहा है राजस्तान में कहा जाता है कि राम जी बरस रहे हैं तो यह परमात्मा का आशिरवाद है भाजपा के प्रवक्ताओं को नुक्ता चीनी करने की पूरी तरह से हमेशा से आदत रहती है बीजेपी तो अभी तक भी सोच रही है कि शाद बिल्ली के भाग का चीका फूट जाए लेकिन ऐसा नहीं है यह हम भगवान के आशिरवाद के तौर पर इस बारिश को ले रहे हैं और हमसे जो पिछले टर्म में कमिया रहे गई जो चीजें हम नहीं कर पाए हम उमीद करते हैं परमात्मा आशिरवाद दे रहे हैं कि आप उनको आगे बढ़ाईए और पूरा कर होगा उपमोख्यमंतरी कौन होगा इसका क्या कुछ मतलब है सब कुछ तैय हो चुका ही मान लिया जाए या कहीं कुछ संभावना और नजर आती है आने वाले दिनों में जिसको लेकर उठापटक मचे नहीं आगे आगे वाले दिने में इसका उठापटक होगा आई क्यो अभी इमीडियेटली वो नहीं कर पाएंगे इतना पुल्स और प्रशर्स है दोनों कोईलेशन पार्टनर्स में वो इट टेक सम टाइम टू सेटिल चली लेकिन आलोग जी जो एक बुनियादी सवाल है वो सवाल है कि अंतर है कहां जिस तरीके से शपत गरन यदुरपस आपकी भी है वहाँ पर भी अस्मंजस के इस्तिती थी विधायकों के निश्ठा को लेकर भविश्य को लेकर और जो मौझूदा तस्वीर अभी है आपकी उसमें भी यही सवाल उठ रा है देखे मैं समझता हूँ कि उसमें एक बेसिक फर्ख है कि वहाँ पर अमिच शाह और मोदी जी जो हर शपत ग्रेंट समरो में जाते हैं उन्हीं को भरोसा नहीं था वो नहीं गए वहाँ पर और मंच पर मांतर केवल आपने देखा होगा यदुरप्पा साहब थे यहाँ पर विपरी थे विलकुल यहाँ पर केवल कॉंग्रेस और जेडियेस के लोग नहीं हैं जो बाकी राज्यों के मुख्यमंतरी हैं या पूरु मुख्यमंतरी हैं या उनके अध्यक्ष हैं वो भ लिए जनता ने ने प्रकृती ने सुईकार नहीं किया है जिए हम तो आज प्रमात्मा से सर जुका के कहते हैं कि हमारी सीटे भी घटी थी चाहे वोट परसेंटेज दो जादा रहा हो लेकिन प्रमात्मा हमें ताकत देना कि जो काम करनाटका की जनता के अधूरे रह गए हैं इस देश के लोगतंत्र को बचाने के लिए जो भी हम काम कर सके हमें ऐसी शक्ती देना लेकिन जो सवाल था उसका जवाब कहीं बांदारी से नहीं मिल पा रहा है अलोग शर्माजी सीधा सवाल सिर्फे है कि मंत्रियों के नाम का ऐलान ना करने के पीछे की वजह क्या है ये कई बार के जीते हुए विधायक भी हैं सबको अड़्जेस्ट करना अकॉमेडेट करना और वो भी खास तोर पर जब कोईलेशन होती हो कोईलेशन की जब भी कोई चीज़ होगी तो कोईलेशन में सोभाविक है कि विभागों को लेकर भी कौन मंत्री बनेगा पहले कॉंग इससे ज़्यादा कहीं कोई इन बिट्विन दे लाइंस कुछ नहीं है विनोट जी इतना ही सामान ने होगा क्या आने वाले दुनों में लेकिन ऐसा नहीं पेंच बहुत सारे हैं जैसे सुरू में कॉंग्रिस मंग रही थी उनकी कोशिश थी एक दली तोर एक लिंगायत को ह शुक्त है अला कि बाद में खंडन भी किया इसके अलावा जो 22 मंत्री बनें कॉंग्रेस की तरफ से जो 12 मंत्री बनें तो अभी सब विधायकों के उमीद है कि शायद हम मंत्री बन जाएं तो वह अभी जो बंद मुठी है उसको ना कॉंग्रस खोलना चाहती है ना बीज ज मनलब फ्लोर टेस्ट से पहले सबके निष्टा बनी रहे मंत्री बद के लाला चुए तो वह एक बंद मुठी बंद रखना चाहती है और अक्सरी पार्टियां इस तरह की अस्मंजस वाली सिदिय में करती है जब भी इस तरह की स्थिती होती है हर पार्टी करती है मुख सब्सक्राइब करना पड़ता है तो यह दवाब कंग्रेस पार्टी के ओपर भी है और साथ बीजेपी से तरुन चुक साहब जुड़ चुक है वरिश नेता है प्रवक्ता है चुक साहब सबसे पहले तो आप आलोग जी को बधाई देना चाहेंगे क्या उनकी गटबंदन क कि नेता मुख्यमंद्री पत की शपत ले रहें करना तक में आपसे कुछ दिरबार है ऐसा है कि 122 सीटों से 78 सीटों पर पहुंचे हैं बैक गेर लगाया है लेकिन सबसे चोटी पार्टी को मुख्यमंद्री बनाकर सरकार बना रहे हैं इसलिए इनको बहुत-बहुत हो गई है और बड़े देश के सभी पार्टियों के नेता आ रहे हैं पहले वाली जो युद्रप्पा जी की शपत थी उसमें जनता उनके साथ नहीं थी जनता हमारे साथ है जनता ने तो 104 सीटे भारती जनता पार्टी को दिये और इनको सजा दी है 122 से गठाकर 78 किया है नहीं आपको अफसोस या मलाल है इस बात का कि आप कॉंग्रेस या जेडीस के विधायकों के अंतरात्मों को नहीं जगा सके जो सबसे चोटी पार्टी है वो सत्तादारी पार्टी है और नंबर टू की पार्टी जिसके खिलाब हो लड़के है यह उसकी स्पोर्ट कर रही ह और उसके ओपर मिठाई बांट रहे हैं हम 122 से चुक साहब जो सवाल है मेरा वो सिर्फ इतना है बड़ाई बांटो हमारे 14 मंत्री आर गए मुख्य मंत्री एक सिर्फ से आर गया 111 चाहिए थे 104 आपको मिले जो बाकी के साथ थे उन विधायकों की अंतरात्मा आप नहीं ज समझता हूं हम असफल रहे लेकिन यह बात निश्चित है कि कांगरस ने मुख्य मंत्री का पद दे कर उनको खरीद लिया यह भी कोई करप्शन से कम नहीं है कि आप कहें कि आपने मुख्य मंत्री का पद उनको दे दिया और मुख्य मंत्री का पद देने के बाद वो पूरा का पूरा तबेला आपने अपने तरफ ले आए लेकिन सोचिए विचारिक रूख से तो आप आपने समने लड़के आए थे कल तक जो राहूल गंदी जाए शपद ग्रेंग करकरम के मुक्य तिती हैं और चोदा परधानमंतरी पत के उमीदवार वहां बैटे हैं जो अगले आ पर रचनात्मक विपक्ष की वी उमीद की जाती है बीजेपी करनाटक विदान सवा में विपक्ष में अपनी भूमिका निभाएगी क्या हम उमीद करें कि बीजेपी रचनात्मक विपक्ष की तौर पर ही दिखेगी या तोल फोल या नकारात्मक की राजनीति करेगी किस तरीके का विपक्ष करना टक में दिखने जा रहा है अरे वैसा रायनितिक रूप से भारती जनता पार्टी की हम एक रचनात्मक विपक्ष की भूमिका अदा करेंगे जनता के प्रश्न विधान सभा पर और जनता के बीच में ले जाकर दोनों तरफ से काम करेंगे आलोग जी बहाई देंगे आप शुक्री आदा करेंगे देखिए वह विपक्ष के तौर पर ही नहीं उन्होंने मुझे बढ़ाई दी और इस बात के लिए भी धन्यवाद दूँगा उन्होंने कहा कि हम असफल रहे पीडीपी के साथ जब मिले थे और आज पीडीपी के चरनों में लोटपोर्ट होकर जो हालत की है इनोंने इनको तो कोई नेती कदिकार ही नहीं है बीजेपी को किसी तरह का सवाल उठाएं रचनात्मक विबक्ष की भूमिका निभाएंगे पूरा देश देखेगा पूरा देश स्वागत करेगा लेकिन अब मुझे केवली ये बता दीजे ये दुरप्पा जी ने जो कहा था कि मैं आऊंगा तो किसानों का मैं लोन माफ करूँगा क क्या केंदर सरकार और मोदी जी ने जो बड़े-बड़े भाशन दिये थे वहां करनाटक में जाकर हम आएंगे तो ये कर देंगे क्या ये खोकले तो नहीं निकलेंगे आज पूरा देश जानना चाहता है चलिए तो मत्तरियों के नाम का एहान नहीं हुआ करनाटक में लेक करास के लिए या आप सिर्फ नकारात्मक राजनीती देखने को मिलेगी ये काइंडली आपके सामने ये बता दें ये सरकार पांक साल चलेगी किसी सरकार के साथ चरंद सिंग जी जैसा या देव गोडा जी जैसा या आईके गुजराल जैसा या चंदर शेकर जी जैसा बुरुन हत्या तो नहीं कर दी जाएगी इस सरकार की कि यह देव गोडा जी के साथ जो बड़े देव गोडा साथ जो ने अभी तो वह आप से सवाल कर रहे हैं वह यह कह रहे हैं कि केंद सरकार की तरफ से जो वादे किये गए थे करनाटक चुनाप प्रचार के दौरान क्या वह अभी पूरे किये जाएंगे जोकसाब भरोसाद लाए करना टकी जनता को मैं वैसाब उसका जवाब दूँगा सरकार स्थिर रहेगी हमारी भारती जनता पार्टी की केंदर की सरकार की स्पष्ट पॉलसी है कि हमने जो केंदर का शेर 32% से बढ़ा कर 40% किया हमारी स्पष्ट पॉलसी है कि स्टेट की सरकारें आगे बढ़े सेवा में लगे और हम करनाटका की सरकार को भी स्पोर्ट देंगे और जो चाहिए केंदर की ओर से कहीं भी किसी भी सरकार के साथ बेदवाव का खेल नहीं खेला जाएगा किसा अग बने रहेंगे पहले कुमार स्वामी के साथ किसने सरकार बनाई और क्या हुआ ब्यासपी के साथ यूपी में दो-दो बार क्या हुआ नहीं हो सकता वो कुमार स्वामी के अपने पिछले एनुपव के आधार पर किया था हम अपनी बात कर लेते हैं हम बात कर लेते हैं हम राध कर लेता नहीं सरकार के लिए हम कह रहे हैं पांच साल तक हम बिलकुर पूरी तरह से सरकार चलाएंगे बतलाने रहे बहुत पूरे पांच साल के लिए सुपोर्ट है और पूरे पांच साल की जलता को विश्वास दिलाओं कि चुक साब मुझे चुक साब मुझे केवल यह बता दीजे आपको मोदी जी का भाशन याद होगा बिहार में के पचास लाग कर करोड़ असी लाग करोड़ एक लाग करोड़ कितने कर दूँ और सरकार नहीं बनी पिर एक अठनी नेदी बिहार को यह हालत करनाटक कि लिए बड़े बढ़े बढ़े बाशlies को दे आए करनाता हमर अ나व के और मां मतरे होगी और यहन के मद्ड़े करनाटक को है और पुन् पर तरुन जी कह रहे हैं वो कहने कि करनाटक में अगले 5 साल के वास्ता में इस्थिर सरकार मिलने जा रही है आज के शपत ग्रण के बाद आपको लगता है एक एहम सवाल है नहीं देखिए राजियतिक इस्थरता एक बड़ा सवाल है माधपूर सवाल है लेकिन चुक्सा मन म मन में तो चाहेंगे कि सरकार जल्दी गिर जाए तो उनको फिर मौका मिले लेकिन यह चुनौतिक जन्ता दलैस के सामने भी है यह चुनौतिक कॉंग्रस के सामने भी है कि अगर आपने गड़बंदन किया है तो आपको करनाटक को एक स्थाई और सरकार देनी होगी लेकिन म देने का राजनितिक विवश्टा थी तो 2019 का लोगसवा का चुनाओ भी एक ऐसी राजनितिक विवश्टा है कि अभी 2019 तक मुझे लगता है यह चलेगा और 2019 के नतीजे लोगसवा चनाओ जैसे आएंगे उसका पविश्च उसके पाद निरभर होगा अगर केंद्र में पक् परते हैं जब उनका मौका आता है अपने हिसाब से फैसले लेकिन श्रीदत्तन साहब जीडियस के लिए कि इतना जरूरी है कि वो इस सरकार को स्थिर बनाकर रखे अगले 5 साल तक इस लिहाज से बात को समझते हुए कि पिछले 10 साल से वो सत्ता से बाहर रही यह जीडियस क वो लॉकसभाय एलेक्शन में 28 सीट से लिए उनके लिए भी आगे का सेंटर में जो रोल प्ले करना है वो इट आल डिपन्स ओन देटीएट सीट्स इन करनाटका तो बहुत बहुत पार्टीस विल प्ले कंस्ट्रक्टिव रोल और कंटिनू टू स्टेबल रहना चाहेंगी आलोग जी जो बात JDS पर लागू होती है करनाटकी राजनीती के संदर में आपको लगता है कि वो बात कॉंग्रेस पर भी लागू होती है क्योंकि JDS और कॉंग्रेस दोनों के इस गड़वन्दन की ये मजबूरी है कि कि किसी भी तरीके से नरेंद्र मोदी को रोकना है बी पूरी जिम्मेदारी है लेकिन साथ के साथ कॉंग्रेस के उपर भी पूरी जिम्मेदारी है कि हमने बड़े अदब के साथ गटबंधन की पूरी जो भी जिम्मेदारियां हैं उनको निभाते हुए और करनाटक की जंता के साथ जो हमने वाइदे किये हैं उनको पूरा करने के यह समय चाहिए और समय करनाटक की जंता ने हमें पांच वर्ष का दिया है हम पूरी जुम्मेदारी के साथ न्यूज नेशन के माध्यम से बताना चाहेंगे देश की जंता को कि कॉंग्रेस पार्टी जेडीस के साथ कंदे से कंधा मिलाकर चलेगी और करनाटक की जंता को जो हम वाइदे किये हैं उनको हम पूरा करेंगे लेकिन मैं फिर पूनें पूछूंगा क्या मोदी जी और उनके मंत्री मंदल ने जो वाइदे कि पूरा करेंगे नहीं वो तो भरुसा दिला रहे चुक्साब करें कि सारे वादे पूरे होंगे आप इंदिजार कीजिए और अपने कम से कम पांच साल पूरे कीजिए ठीक है एक बार फिर रुक करते हैं तरुन चुक साहब एक सवाल आप से और इमानदारी से जवाब दीजेगा देखिए करनाटक की सत्ताव आपके हाथ से जा चुकी है होग जी कहा रहे थे कि उनको समय दिया है बैटर प्रफोर्मेंस करने का इसका मतलब जो पहले पांच साल की Сिदार माईया क्या उनका उनका ये मत्त है कि जो सरकार पांच सल वो काम चलाते रहे वो गलत काम कर रही थी जी अब कुमार स्वामी के नेत्रित्व में वो अच्छा काम करेंगे उन्हें जो बात कहीं उससे ये लग रहा है कि गनित सबसे महत्तपूरुन और और जादा मेहनत करके अब पार्टी को सबक मिला है करनाटक के नतीजूं سے लेकिन इस वक जो आप तस्वीर देख रहें अपनी टेलिजून स्क्रीन पर और वो काफी कुछ कहती हैं 2019 की राजनीती के लिहाज से और उबर तीछेतरी ताक्तों के लिहाज से भी आप देख रहे हैं कि अपसे कुछ दिर में कुमार स्वामी का शपत गरन होगा उनको मुख्यमंतरी पत की शपत दिलाई जाएगी करनाटक में करनाटक विधान सवा पर के मताविक सिर्फ मम्ता बनर जी नहीं बलकि अलग अलग राज्यों के पांच मुख्यमंतरी शपत गरन सवारों में मौझूद रहेंगे इस तरीकी की खबरे लगातार आती रही हैं लहाजा 2019 सब के नजर में करनाटक के रास्त आपको बता दें कि सोनिया गांधी कॉंग्र सब्सक्रावू नाइडू इस वक्त आप देख सकते हैं अपनी टेलिजन स्क्रीन पर मम्ता बनर जी वहाँ पर मौझूद है खबरों के मताबिक दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंद के जिवाल को भी वहाँ पर पहुंचना है और के मुख्यमंतरी विजियन को भी साथ में सब्सक्राइश के पूर मुख्यमंतरी बस्पा सुप्रीम वो मायावती ने शुकामनाय दी हैं जो पहुंच चुकी हैं करनाटक विदानसवा परसर में तो तमाम बड़े राजनितिक दलों के बड़े चहरे इस वक्त करनाटक में मौझूद हैं बंगलरूरू में शपत ग्रन समारो की शुरुवात होगी एजडी कुमार स्वामी को एक बार फिर मुख्यमंतरी पत की शपत दिलाई जाएगे इससे पहले बीजेपी के साथ कुमार स्वामी ने मुख्यमंतरी पत की शुरुवात की थी लेकिन वो गड़बंदन आगे बढ़ नहीं सका एक कुमार स्वामी करना टक्या अगले मुख्यमंतरी विनोद अगनी उत्री साहब यह जो तस्वीरें इस वक्त हम देख रहे हैं जहां पर सोनिया गांधी मौजूद है राहूल गांधी मौजूद है जिस कॉंग्रेस जेडियस गडवंदन की बात हो रही है वहां पर आपके म इस सफियर उर्फे मौं मयवाती सात मय सोनिया गांधी और राहूल गांधी से मैद। से और जिस सहजता से बात कर रहे हैं सोनिया गंदी राहूल गांदी से तो जाहिर इससे एक तो संदेश जाता है कि संबंदों में जो एक तरह से प्रगालता मधूरता है उस दिखाई पड़ रही है अभी देखा था मंता परणर जी और सोनिया गंदी बात कर रहे थे उसके प पातावरण इस शबत ग्राण समारों के जरिये बन रहा है क्योंकि मायवत्ती उत्तर प्रदेश में बड़ी ताकत हैं अख्रेश यादों भी यह पर रासपास कहीं मौजूद है शायद वह भी मिलेंगा इंसे तो यह दोनों मिलकर कि उत्तर प्रदेश जहां से 80 सीटे हैं लो जवाब दीजेगा इन तस्वीरों को देखकर कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांदी नहीं बलकि सौनिया गांदी भी मौजूद है और बाकी राज्यों के कई मुख्यमंत्री और पूर मुख्यमंत्री अख्लेश यादब इस वक्त नजर आ रहे हैं